तो सुबा करीब सारे चार बजे के आस-पास हमने स्री वैश्णो माता के दर्सन कर लिये थे उसके बाद हमने एक जगा रेश्ट किया और जो है उसमें ठंड बहुत ज़दा थी करीब टंपरेचर 0 करीब 9 बजे के आस-पास हमने फिर से अपनी यात्रा शुरू की और अभी हम लोग जा रहे हैं बहरो बाबा के दर्सन करने और देखिए जो यह उड़न खटोला है जिसको आप रूपए भी बोल सकते हैं और देखिए इसका जो किराया है वह 100 रुपए पड़ता है पर पर प परसन आपको अलग अलग टिकर मिलता है और देखिए इसको आने जानने का किराया दोनों मिलाके 100 रुपए है लेकिन अगर आप इसमें एक तरफ जाते हैं तो आपको 100 रुपए एक टिकर लेना होता है और अगर आप दो घंटे के अंदर ही वापस आ जाएंगे तो आपको और अगर तका आप यहां थंड़े की सीजन में आते हैं यहां थंड़ जादा पड़ती है यहां टंपरेचर 0でkatर से –1 on –2 temperature भी हो जाता है दिखिए इसनोफाल तो नहीं हो रहा है लेकिन हां थंड वहुत जादा है तो घर आप अपनी यातरा को आग्ए बढ़ाते हैं तो आप इस बात के जरूर ध्यान रखिए कि आप धूप निकलने का इंतजार करिए और जब करीब आठ बज़े तो बिल्कुन मत जाएं नौ दस बज़े के बाद धूप निकल जाए तो उसके बाद ही अपनी यात्रा को आरम्ब करें तो भैरो बाबा के दर्सन हमने कल लिये हैं अगर आप जो है वैस्टो माता के दर्सन करने आते हैं तो आपको भैरो बाबा के दर्सन जरूर करने होंगे क्योंकि कर आप भैरो बाबा के दर्सन नहीं करते हैं तो वैस्टो माता के जो यात्रा है वो अधूरी मानी आती है और यहां पर अगर दर्सन करने आते हैं तो यहां पर भैरो बाबा के साथ साथ आपको श्री बड़े हन्मान जी के भी आपको दर्सन करने को मिलेंगे कर दो एक हो भी कर दो तैसा और भुटू को अबड़ाबनानी कि यह तो कर दो के दो ऊपना है है जड़े विल्ण sow तो हम सब्सक्राइब का है कि तब आप देख सकते हैं कि माता वैश्ण देवी का धाम है और देखिए अभी हम लोग भैरो बाबा से अपनी यात्रा जो है दर्सन करके वापस जा रहे हैं कट्रा के लिए और देखिए ये माता वैश्ण देवी का लाज दर्सन आप कर सकते हैं कि माता वैश्ण देवी का रहा हैं